दोस्तों जब भी कभी भारत के अरपपती लोगों की बात की जाए यानी भारत के सबसे अमेर लोगों की बात की जाए तो दो नाम हमारे दिमाग में सबसे पहले आते हैं पहला तो है रतन टाटा और दूसरा मुकेश अमबानी ऐसे में लोगों के मन में ये सवाल हमेशा बना रहता है कि इन दोनों लोगों में से ज़्यादा अमीर कौन है वैसे कागजों पर तो मुकेश अमबानी की नेट वर्थ हमेशा ही रतन टाटा से ज़्यादा नजराती है लेकिन क्या सच में मुकेश अंबानी रतन टाटा से ज़्यादा अमीर है अगर आप भी इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको रतन टाटा और मुकेश अंबानी के पूरे इतिहास और उनकी नेट वर्थ की सटीक तुलना करके दिखाएंगे जिससे ये बात पूरी तरह साफ हो जाएगी कि असल में इन दोनों में से ज़्यादा अमीर कौन है तो चलिए दोस्तों अब इस रोमांचक वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों रतन टाटा और मुकेश अंबानी की नेट वर्थ का कंपेरेजन करते समय इन दोनों ही लोगों का इतिहास जानना बहुत जरूरी है और इसलिए पहले हम रतन टाटा के इतिहास के बारे में जानेंगे दोस्तों टाटा का ये इतिहास आज से 152 साल पहले सन 1868 में शुरू हुआ था क्योंकि उसी साल जमसेज जी टाटा ने टाटा ग्रूप की अस्थापना की थी अब जमसेज जी टाटा की अगर बात करें तो उनका जन्म सन 1849 में गुजरात के नवसारी में हुआ था 14 साल गुजरात में बिताने के बाद वह आगे की पढ़ाई के लिए मुंबई सिफ्ट हो गए थे इसी शहर में उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन पूरी की और अपने पिता के साथ काम करने लगे दोस्तों जमसेज जी को एक खुद का बिजनस शुरू करना चाहते थे हाला कि उस समय अंग्रेजों के राज की वज़ा से खुद का बिजनस शुरू करना बहुत मुश्किल होता था लेकिन जमसेज जी के इरादे काथी मजबूत थे आखिरकार जमसेज जी ने सन 1868 में 21,000 की पूजी से एक कॉटन कंपनी की शुरूआत की और यहीं से टाटा ग्रूप की निव पड़ी जमसेज जी की उम्र उस समय सिर्फ 29 साल थी और उन्होंने अपने ब्यापार की शुरूआत नाकपूर शहर में एक कॉटन मील बना कर की थी वो सुरुवात से ही क्वाल्टी प्रोड़क्ट बनाने में विश्वास रखते थे और कॉटन के बिजनस को समझने के लिए वे कई बार इंग्लैंड भी गए थे जमसेज जी ने अपनी कॉटन मील को बहुत अच्छी तरह चलाया और साथ ही अपने आगे की प्लानिंग भी शुरू कर दे असल में जमसेज जी का सपना एक इस्टील कंपनी खोलना हाइड्रो इलक्ट्रिक पावर बनाना और भारत में एजुकेशनल इस्टिटूट खोलना था क्योंकि जमसेज जी भारत को एक ससक्त देश बनाना चाते थे और वो तभी संबह हो सकता था जब भारत में सिक्षा का अस्तर सुधरेगा जमसेज जी ने इन तीनों ही लक्ष को हासिल करने में अपना काम शुरू कर दिया था लेकिन दोस्तों अपसोस की बात ये थी कि अपने पूरे जीवन में वो इन तीनों में से एक भी लक्ष को पूरा नहीं कर पाये थे एक बार जमसेज जी को इंडियन होने की वज़ह से एक फाइव इस्टार होटल में जाने से रोक दिया गया था और तभी उन्होंने सोच लिया था कि वे एक ऐसा फाइव इस्टार होटल बनाएंगे जिसके अंदर सभी भारतिय लोगों को जाने की आजादी होगी और तभी उन्होंने मुंबई का मश्हूर ताज होटल को बनवाया था असल में जमसेज जी खुद से ज़्यादा भारत और भारत के लोगों के बारे में सोचते थे और यही सीक उन्होंने अपने बेटे दुराप जी को भी दी थी साल 1904 में जमसेज जी के निधन के बाद जब कारोबार की जिम्मेदारी दुराब जी पर आई तो उन्होंने ना सिर्फ अपने पिता के आदेशों पर चलते हुए सभी प्रजेक्ट्स को पूरा किया बल्कि उन्हें एक नई उचाईयों पर पहुचा दिया दुराब जी ने अपने पिता का सपना पूरा करते हुए साक्षी नाम के एक गाउं में अपना इस्टील प्लांट लगाया साल 1938 में दुराब जी के बाद टाटा संस की बागद और जेर्डी टाटा के हाथों में आ गई जेर्डी टाटा एक जबरदस्त बिजनसमैन थे और वे बहुत तेजी से नई कमपनियां और नए बिजनस शुरू करते थे जिस समय जेर्डी टाटा कमपनी के चेयर मैन बने उस समय टाटा ग्रूप में कुल 14 कमपनियां हुआ करती थी दोस्तों ये तो हम बात कर रहे हैं बिग बिजनस टाइकून्स की जो कि शेर मार्केट में भी अच्छा खासा इन्वेस्ट करते हैं और आप भी शेर मार्केट में निवेस्ट करने के लिए 5 पैसा का इस्तमाल कर सकते हैं अब हम आपको बताएंगे 5 पैसा के फीचर्स, नई कॉंसेप्ट और एकाउंट ओपनिंग के बारे में अब इन्वेस्टमेंट हो जाएगा और भी इजी 5 पैसा के मेकिंग इन्वेस्टमेंट इजी और डिवार्डिंग ऐडिया के साथ आप 5 मिनट में घर बैटे अपना एकाउंट ओपन कर सकते हैं 5 पैसा के जरीए आप स्टॉक्स, मुच्वल फंड, डिजिटल गोल्ड और आईपियों इन सब में एक ही एकाउंट की जरीए निवेस्ट कर सकते हैं फिर चाहे निवेस 10 हजार का हो या 10 लाग का आपको 20 रुपए ही देने हैं हाला कि चलिए अब हम जानते हैं डबल दमा का ओफर के बारे में 5 पैसा के पावर इन्वेस्टर पैक में आपको मिलेंगे वर्थ 500 रुपए के बहुत सारे इसके अलावा तीन इंपोर्टेंट टूल जैसे स्विंग ट्रेडर, स्मार्ट इन्वेस्टर और पोर्टफोलियो एनलाइजर का भी आप लाग उठा सकते हैं और पावर इन्वेस्टर पैक जो की 499 रुपए का है आपको एक महीने के लिए बिल्कुल फ्री मिलेगा बस आपको ओफर 999 कोड का इस्तमाल करना है तो दोस्तो देखाना आपने इतने सारे बेनिफिट्स 5 पैसा के साथ अकाउंट ओपिन करने पर तो देर किस बात की अभी डाउनलोड कर ये 5 पैसा और एकाउंट प्रीमिय बनाईए लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों जे आरडी टाटा ने ही भारत की पहली एयरलाइन्स टाटा एयरलाइन्स के शुरुआत की थी जिसको आज हम एयर इंडिया के नाम से जानते हैं इसके अलावा टाटा के कुछ मस्मूर कमपनियां जैसे टाटा केमिकल, टाटा टी, टाटा मोटर्स और टेसियस की शुरुआत भी जे आरडी टाटा ने ही की थी सन 1991 में जब जैर डी टाटा ने कमपनी का चेयर मैन पर छुड़ा था तो कमपनियों की संख्या 14 से 95 पहुँच गई थी जमसेज जी और दुराप जी की तरह ही जैर डी टाटा भी खुच से पहले भारत और भारती नागरिकों के बारे में सोचते थी और इसलिए वह टाटा के सोचल वर्क को एक कदम और आगे ले गए थे दोस्तों जी आरडी टाटा के बाद टाटा गुरूप के चेयर मैन बने रतन टाटा और रतन टाटा के चेयर मैन बनने के बाद टाटा के सभी बिजनस और कमपनिया और भी नई नई उचाईयों पर पहुँच गए अब टाटा सिर्फ भारत ही नई बलकि पूरी दुनिया में राज करती है दोस्तो ये तो हुई बात टाटा गुरूप की अब हम बात करते हैं मुकेश अंबानी के इधियास के बारे में दोस्तो मुकेश अंबानी की ये कहानी साल 1960 में शुरू होती है क्योकि उसी साल उनके पिता धीरूबाई अंबानी ने Reliance Commercial Corporation के शुरूआत के थी दरसल धीरुबाई अंबानी का जन्म सन 1932 में गुजरात के जुनागड में हुआ था वैसे तो उनके पिता एक टीचर हुआ करते थे लेकिन फिर भी धीरुबाई अंबानी को पढ़ाई में कोई खास दिज्चस भी नहीं थी उन्होंने दसवीक अच्छा के बाद पढ़ाई छोड़ दी और पढ़ाई छोड़ने के बाद उन्होंने वहुत सी छोटी मोटी नोकरियां करना शुरू कर दिया लेकिन दोस्तों उनका मन हमेशा ही खुद का ब्यापार करने का हुआ करता था अपने इसी सपने को पूरा करने के लिए उन्होंने साल 1960 में मुंबई के अंदर अपनी पहली कमपनी Reliance Commercial Corporation के शुरूआत की ये कमपनी भारतिय मसालो और पॉलेश्टर यार्ण का ब्यापार करती थी इसके बाद साल 1966 में धीरुबाई ने कपड़े का ब्यापार चुरू किया और अपनी दूसरी कमपनी Reliance Textile Engineers Private Limited की नियू डाले दोस्तों साल 1973 में इस कमपनी का नाम बदल कर Reliance Industries Limited रख दिया गया धीरुबाई अमबाणी भले ही ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे लेकिन उनके अंदर बिजनस करने की जबर्दस काबेलियत थी वह लोगों का भरोसा जीतने और उनसे अपनी बात मनवाने में माहिर थे यही वज़ा थी कि उस जमाने में भी Reliance के पास जरूरत से ज़्यादा इन्वेस्टर्स मौजूद थे जबकि दूसरी कमपनिया दिन रात महनत करके भी इन्वेस्टर्स का भरोसा नहीं जीत पाती थी इसके बाद दोस्तों धीरुबाई अंबानी ने कई अलग-अलग बिजनस शुरू किये और जिस भी बिजनस में उन्होंने हाट डाला उसमें वो टॉप बिजनसमैन बन गए साल 2002 में धीरुबाई अंबानी का देहान थोने के बाद उनका पूरा बिजनस उनके दोनों बेटो अनील अंबानी और मुकेश अंबानी के बीच मार दिया गया लेकिन बाद में अनील अंबानी को बिजनस में लॉस होने लगा जिससे उनकी कई कमपनिया बैंकरप्ट हो गए अभी कुछ समय पहले ही उनका ये बयान भी आया था कि कारोबार में घाटा होने की वज़ा से इस समय उनकी नेट वर्थ जीरो हो गई है इसके विपरीत मुकेश अंबानी ने अपने पिता से विरासत में मिले बिजनस को बहुत अच्छे डंक से चलाया और वो अपने हिस्से में आई सभी कमपनियों को इतनी हुजाई पर ले गए कि आज उनकी गिंती सिर्फ भारत ही नहीं बलकि दुनिया भर के अमेर लोगों में की जाती है दोस्तों ये तो हुआ दोनों कमपनियों का इतियास अब हम रतन टाटा और मुकेश अमबानी दोनों की तुलना करके ये पता लगाने का प्रयास करते हैं कि दोनों में जादा अमीर कौन है दोस्तों मुकेश अमबानी की अगर बात की जाए तो उनकी प्रमुक कमपनी Reliance Industries Limited है जबकि Reliance Retail, Reliance Petroleum और Reliance Geo आधी सभी कमपनिया Reliance Industries Limited की ही सबसीडरी है अब अगर बात करें टाटा ग्रूप की तो Reliance कमपनी की तुलना में इसकी सहायक कमपनियों की संख्या बहुत जादे हैं क्योंकि टाटा ने लगबग हर एक इंडस्टी में ही अपनी दस्तक दी हुई है ऐसे में अगर हम दोनों कमपनियों की Market Cap यानी Market Value की बात करें तो Maximum Time टाटा का Market Cap Reliance से ज़्यादा रहता है अब ऐसे में ये सवाल उठता है कि अगर टाटा का Market Cap Reliance से ज़्यादा है तो फिर रतन टाटा का Net Worth मुकेश अमबानी से इतना कम क्यों है असल में इसका कारण ये है कि मुकेश अमबानी Reliance Industries के लगबग 48% सेयर की मालिक है इसलिए सितंबर में उनकी Net Worth 88 billion dollar तक पहुँच गई थी और अगर बात की जाए रतन टाटा की तो टाटा कमपनी में उनके शेयर 1% से भी कम है जिसके कारण उनकी Net Worth मुकेश अमबानी के सामने काफी कम नजर आती है अब ऐसे में ये सवाल भी उठता है कि अगर रतन टाटा सिर्फ 1% सेयर की मालिक है तो फिर टाटा की बाकी शेयर होल्डिंग किसके पास है तो दोस्तों हम आपको बता देंगी टाटा की लगबग 66% सेयर होल्डिंग उनके द्वारा बनाये गए चेरिटेवल संस्थाओं के पास है जिसमें सर रतन टाटा टरस्ट, सर दुराब जी टाटा टरस्ट और टाटा एजुकेशन टरस्ट जैसी बहुत से संस्थाओं के नाम सामिल है दोस्तों ये सभी संस्थाओं अलग-अलग छेत्रों में भारतिये लोगों की मदद करने का काम करती है अब अगर ये छांचत प्रस्टत चेयर इन संस्थाओं की जगा रतन टाटा के नाम होते तो यकीनन आज वो सिर्फ भारत ही नहीं बलकि पूरे एसिया के सबसे अमीर व्यक्ति कहलाते दोस्तों इन सभी चीजों से हमें पता चलता है कि मुकेस अमबानी भले ही पेपर पर अमीर है लेकिन असली अमीर तो रतन टाटा ही है बाकि इन दोनों लोगों के बारे में आपका क्या राया है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा बाकि आज के लिए बस इतना ही उम्मीद है आपको हमारी आज की या वीडियो का भी पसंद आई होगी और दोस्तों ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो को लगातार देखने के लिए हमारे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न बोले आपका बहुमूल समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद में